हेलो एन्मे लवर्ज स्वागत है तुम लोग की एक और नहीं वीडियो में और आज में 10 पूरू एन्मे सीरिस की 12 एपिसोड को एक्स्प्रेंट करने वाला हो और यह वाला एपिसोड इस एन्मे सीरिस की लास्ट एपिसोड होने वाला है इसका कोई दूसरा सेजन अभी तक तो नहीं है और बाद में आएगा भी या फिर नहीं वो मुझे नहीं पता इसका मतलब यहांनी में यहां पर फाइनली कदम होता है और आई होब कि तुम लोग को यहांनी में बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा तो ज्यादा बगबग ना करती हुए चलिए रखना होगा और फिर यहां पर हमें इंट्रो दिखाया जाता है और इंट्रों के बाद हम देखते हैं युजुकी अभी भी उस सदमे के अंदर थी जहां पर वह आक गम्य को यह बोल देती है कि इस इस नान फियर बिजनेस मतलब मतलब बहुत से तक उस्से में आपकर यह और उन दोनों को बहुत ज़्यादा खुश दिखाय दे रहा था जो देखकर युजुकी की आखे फट जाती है और वहां से दौर के भागने लगती है और भागते भागते वह यही सोच रही होती है कि मैं आखिर यहां से भाग क्यों रही हो अब नेक सीन में हम देखते है क आखगमी अभी जॉब कर रहा था और उसे अभी तो कोई भी जॉब नहीं मिला है और वह जॉब ढूंट दूंते अभी वही बात सोच रहा था जहां पर युजुकी और आखगमी की लड़ाय हुई थी और वह सोचता है कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था और उसे ज़्यादा इधर उधर चोटे खाने लगती है लेकिन वह फिर भी बोलती है कि मैं में ठीक हूँ अब वह युजुकी के साथ बात करने ही वाला होता है लेकिन तभी पीछे से कीकी आगे आखगमी को रोग देती है और वह युजुकी को बोलती है कि क्या तुम इन सब क्या कुछ हुआ है कि तुम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हो तो आखगमी यह पर चूप रहता है लेकिन अगर इस बात को तुरा सब्सक्राइब कर देता है तब ही अपनी बैंगन को दिखाता हूए बोलता है कि यह क्या है तौं कि दूब बोलती है कि यह मैं हो की और फिर वह बोलती है कि जब कोई बंदा मून की तरफ फिंगर दिखा के उसे इंडेकार करने की तुम यूजिक्यू को कैसे देखते हो आगागमी बोलती है कि वह बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है और केरलेज भी और वह बहुत ज़्यादा तारीफ करने लगता है यूजिकी की बारे में और दूसरी तरफ हम देखते है कि उजिकी उन बॉक्सेस को लेकर स्टोर्रों म में ले जाना चाहती है तो यहां पर केकी को दिखते हैं बहुत बड़ी और वह दौर के जाने लगते हैं लोगे पास और वह आगागमी को बोलते हैं कि यहां पर हम लोग ग्रेव चेंज करवाने के लिए उन लोग के 100 टाइम्स ज्यादा पैसे मांगेंगे ताकि हम लोग अपना बुद्धा की मूर्ती जो है उसे ठीक कर पाए और वह दौरत दौरत वहां पर पहुसते हैं लेकिन वहां पर पहुसते ही वह लोग देखते हैं कि वह और और वह बच्ची दोनों वहां से जा रही होती है क्योंकि यूजिकी ने उन लोगों को ग्रेव चेंज करवा और इन लोग अब इसवास भी हमारे टेंपल से उठ चुका था तो इसलिए ये लोग अमनी ग्रेव चेंज करवाना चाते थे और फिर उजिकी और भी ज्यादा जो उसके साथ बोलती है कि मैं और भी ज्यादा हार्ड वर्क करूंगी लेकिन तभी की की एक बहुत ही बरी ब बाज ट्रेणिंग नहीं है और वह यहां पर थोड़ा से लगते हैं लेकिन फिर वह कहती है कि डिप्रेश्ट होने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है और वह अपनी ड्रेस चेंज करके तयार होके बाहर चला जाती है सब लोग पास और वह बोलती है कि आज मैं बहुत ज्या रिप्रेस कि ज़ए कि आखे तो गोल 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 जाती है क्योंकि उसके पास तो अब और कोई काम ही नहीं बचा है करने के लिए तो फिस अकि कग मिंड़ा है और और कुरागे बोलती है कि मेरे पास भी तो नहीं है उसका कॉंटेक्ट नंबर हम लोगों को भी चाहिए और यहाँ पर मियाँ और कुरागे दोनों मिलकर चीकने चिलाने लगते हैं और फिर वो तिनों लर्किया सुकियों को चीटर चीटर कहने लगते हैं अब नेक सिन में हम कि उसकी एक बस्टेंड में बैटी हुई है और वहाँ पर बैटके वह काम के लिए डिफरेंट डिफरेंट सॉप में कॉल कर रही होती है और यहाँ पर हम देखते हैं कि उसे किसी भी सॉप में काम नहीं मिली होती है और वह ताभी वहाँ से उठके एक वेंडिंग मसिम में कि आगगमी और कीकी दोनों एक रेस्टोरेंट में थे जहां पर आगगमी कीकी को बहुत ज़्याद रिक्वेस्ट कर रहा होता है ताकि वो यूजी की को ट्रेनिंग देना शुरू कर दे लेकिन यूजी की यहां पर बिल्कुल भी नहीं मानती और वो वहां से उठके जाने ही में रोजकी वाली होती है लिकिन अगार तो बहुत तेज बारिश हो रही है और यहां पर पर वहोंक लिक्ति नहीं मिल रही है जो सुनकर यसान दौर के निकल जाता है यह शी को ढूंदने के लिए और अगगमी हर एक उस जगा को ढूंदता है जहां पर यूजी की जा सकती लेकिन उसे कहीं पर भी उसे की नहीं मिलती है लेकिन दूसरे तरफ यूजिकी उसी जगापर छुपे हुई थी जहां पर आगागमी सेगेंड एपिसोड में छुपा हुआ था और यहां पर बैटकर वो यह सोच रही होती है कि आखिर में क्या करूँ ताकी में मौम की तरह ब तेंबल करने की तैयारी कर लो चुट सिकरेंड यह तुम से ल्टार बैपन को बंक्राइब कर दो च्लाओंग seus का ईम हाना सकते रियुआ यहां पर यूजिकी को क्यों किकी और खीपने चाहल आना लगताहर और योजिकी यहां पर बहुत ज़एदा उदास के साथ साथ बहुत ज़यदा डिप्रस भी थी पर अब फवाईनल यives जगहां पर पहुँच चुपी हुवी थी और सच बता हो तो यह हग देखकर मुझे ना बहुत ज्यादा सुगून मिला है दोस्तों तो वहां पर वो लोग बहुत देड़ तक वैसे ही खरे रहते हैं अब दूसरी सुबह युजिकी की आख खुलती है अपनी बेट पे जहां पर उसे बहुत ही तेज बुखार थी और व था क्यों दूसरी बता है कि कोई भी और यहां पर हमें उसके將 को दिखाया जाता और यूजिकी तुमने ये इस गलत तो यूजी की प्लीज मुझे अपने लाइफ में इन्वाल्व कर लो जो सुनकर यूजी की तो रोव परती है और वो बोलते है कि यह सब कुछ तुम्हारा साथ इसलिया हुआ है कि मैं बिल्कुल भी अच्छी नहीं हूँ और जिस वज़़ए से तुम हर दिन बहुत ज़्यादा ऊप्शी रहते हो और बागरा-बागरा तो आखकार इस जिए है कि मैं से कुछ करता हूँ सिर्फ तुम्हारे लिए क्यूंकि मैं तुम्हें चाहता हूँ और मैं इस टेम बिल को भी उतना ही प्यार करता हूँ जितना तुम करते हो और यहाँ पर यूजिकी बहुत ज़्यादा भाबो हो जाते हैं और तबी अचानक सारे लड़किया दरवाजी को तोड़ते हुए अंदर आ जाते हैं और सबी लड़किया मिलका यूजिकी को बहुत से अध्रार थे और उसे इडियेट कहते हैं और बोलते हैं कि तुम्हें पता है कि हम लोग तुमारे कितना ज़्यादा फिकर कर रहे थे बगएरा बगएरा तो वहां पर कीकी भी घरी हुए थी तो यूजिकी को बोलते हैं कि मैं फाइनली फिगर आउट कर चुकी हो कि आप मुझे ट्रेनिंग क्यों नहीं करवाना चाहती है अब आकरे सीन में हम देखते है कि और आगअगमी दोनों मिलकर बैट के साम के मज़ी ले रहे होते हैं और दोनों एक दूसरी के साथ बहुत आछी तेरे पहाते कर रहे होते हैं और इसई खूबशूरत मौमेंट के साथ ही एपिसोड यही बेपर खतम होती है तो मैं उस एनिमे के उपर काम करना शुरू कर दूँगा प्लीज हारेम टाप के एनिमे सजेस्ट मत करना क्योंकि मैं उस टाप के एनिमे explain नहीं करने वाला हो क्योंकि बहुत ज़्यादा येलो डॉलर के sign आ रहा है मेरे को जिसके वज़ाए से मुझे पैसे नहीं मिल रहा है यार और पैसे के लिए तो सब कुछ कर रहा हूँ मैं खेर जो भी हो तो एक छोटो सा लाइक और सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब ते के लिए भाई भाई